हेई एवरिवान वन्स अगेंड वेलकम टो ड्वलेस कुट एक मैसल गौराव और आज के इस पुटिक्लर वीडियो के जरी हम समझने वाले हैं कि किसी भी इमेज के उपर आप किसी भी टेक्स को कैसे लिख सकते हैं जैसे अभी आप मेरे बैग्राउंड के अंदर पीपीटी तो सबसे पहले मुझे यहां पर क्या करना पड़ेगा open cv module की जरूद पड़ेगी जिसके थुरू मैं यहाँ पर जो image है उस image को लाओंगा और उसके पर मैं अपना text दिखूँँगा तो उसके लिए मैं यहाँ पर import करने जा रहा हूं किसे cv2 to occur cv2 to occur cv2 to क्या करता है आपका open cv है जिसके परिए हम यहाँ पर image को लाने वाले है अब सबसे बहले मुझे image को लाना पड़ेगा दैन उसके पर हमारा जो text है उसे overlap करवाना पड़ेगा अब image को कैसे ला सकते हैं तो उसके लिए मुझे यहाँ पर एक function की जरूद image underscore get के नाम से एक variable बनाता हूं फिर उसके बाद cv2 cv2 नाम से यहाँ पर cv2.im read function जो होता है उस iam read function के हम image को read out करने वाला है अब image कौन से लेके आया है यहाँ तो image की बात करें तो image आप इनमें से कोई भी choose कर सकते हैं तो फिलाल मैं काम करता हूं यहाँ पर यह जो image.3 है इसी को मैं यहाँ पर choose करता हूं तो इसके अंदर इसकी property के पर जाता हूं property में जाने के बाद मैं क्या कर रहा हूं यहाँ पर सबसे पहले इसका address चाहिएगा मुझे address को copy कर लेता हूं और address pass on कर रहा देता है उसके बाद मैं मुझे इस image का यहाँ पर जो name है वो चाहिएग अब इस image को हम पहले resize कर लेता है क्योंकि image काफी बड़ी है यहाँ पर तो इसको resize करना चाहते हैं लेकिन मैं आप image को resize करना हूं यहाँ पर तो image को resize करने के लिए cv2.py का यहाँ पर रीजाइस का यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ रख लेता हैं और यहाँ पर आपके पास इमेज के नाव से बना जाता है तो उसके बाद इमेज को हम यहां पर से बना जाता है वेट की का यूज़ करना पड़ेगा वेट की के जरी हम इसे close कर सकता है और मैं इसके जीरो पास करूँगा ताकि मैं कोई भी बटन प्रेस करूँ उस वक्त मेरी जुक्तिया आपके आसे है यहाँ पर इमेज बहुत क्लोज होने चाहिए इमेज को resize करने के बाद में अब हमें यहाँ पर एक variable की पड़ेगी जो की हमें यहाँ पर text लिक्वाने में help करेगी तो मैं यहाँ यहाँ पर और उस variable का नाम दे रहा हूं जो हमारी इमेज और इमेज है यहाँ यहाँ पर फिरिदे नहीं पड़ेगी जो हमारी इमेज है वो देनी पड़ेगी तो image get मैं यहां पर दे रहा हूं then next हमारे पास है यहां पर text कि हम इसके उपर क्या text लिखना चाहते हैं तो इसके उपर जैसे कि मैंने आपको पहले भी बता था इस window के बग कि इसके उपर मतलब की जो आपकी window है मैं आपको समझा दो है यहां पर जैसे इस window की बात करें इस window के अंदर हमारे पास सबसे उपर एक प्लेट चल रही है इसके बाद में next यहां से यह बटन दिखर आपको यहां से हमारी इमेज कितनी नीचा ने चाहिए मतलब देखें यहां पर यह जो आ यहां पर y-axis की जर्द पड़ेगी तो बात करें यहां पर और जी के अंदर सबसे पहले जाएगा एक्स कोडिनेट एंड सेकिंड जी जाएगा आपके आस यहां पर y-coordinate देना पड़ेगा चलिए इसके अंदर x-coordinate और y-coordinate को यहां पर देते हैं तो और जी के अंदर मुझ पर चाहें तो यहां पर यही मैं यहां पर फॉंट यहां पर चाहूंगा करना पड़ेगा तो मैं यहां पर उसके बाद मैं हैक्स लेक्स मैं आपर एक काम करता हूं थोड़ा लिख लेता हूं थाकि लिखने चलता हूं यहां पर सब्सक्राइब करें करता हुए तो मैं यहांपर क्या मिल चुका है इसके साइस का मतलब हो यह है कि अपका स्विड की साइज तो मैं यहां पर चाहता हूं कि मेरी जो आपकास औरिजिनल साइस की जो इमेज हैं आपकास यहां पर बनेगा तो मैं बेसिकली यहां पर चाहता हूं 3X आपका सबस्क्राइब और चाहिए जिए आपका सबस्क्राइब में उसके अलियुक्त के बाद इस तरह से आपका प्लेल प्सक्राइब होता है अब ज्क्राइब के बात करें तो कलर की जो रेंज होती है कर आपकर होती है 250 और फाइव तक कि आपकर यहां पर रोति है जी रही की कशिलियार जीडिंग करना यहां पर दो color range है यहां पर राइट और ब्लैक के बीच में आपका कोई भी आप रेंज दे सकते हैं तो चलिए मैं यहां पर जीरो देता हूं और यदि मैं रैड कलर दिखाना जाता हूं तो 255 यहां पर color देंगा आपके पास आती है थिकनेस कि मदल आप यहां पर जो आपकी टेक्स है उस टेक्स की थिकनेस आप कितनी देना चाहते हैं तो मैं चाहता हूं कि मेरी जो थिकनेस तक आपके बीच में रहनी चाहिए यहां पर line type का मतलब यह होता है कि आपका जो टेक्स दिखा जारा है उसकी टाइप कैसे होने चाहिए तो मैं यहां पर यहां पर यूज करना पड़ेगा cv2.tv कि उसके बाद हमें जडरुत है लाइन की लान खमें और यहां आप यहां पर होता है कि आपकी जो इमेज है यहां पर इस इमेज के उपर यहां पर इस तरह से इनेबल कर देता है तो आपका जो इस पॉइंट से आपको यहां पर दिखा जेगा यहां पर इस पॉइंट से लिया जाएगा इसे और नहीं पर नहीं पर देगा वहां पर इमेज को यहां पर टेक्स दिखा रहा है उस करना जाता है तो आप यहां पर इसे दे सकते हैं तो यहां पर फिलाल तो यहां से जस्ट से कड़ लाएं कॉपी कर लाएं इसके अंदर वन बाई वन यह सारी चीजे पासवन कर देता है और इसको यहां से अधार है क्यूंकि अब हमें इसकी जरूरत नहीं है यह सारी चीजे बने यहां पर पासंथ आप यह पर अलग रही है तो मैं सब को कॉमा पर रहे इस तरह से आपको यहां पर दिखा जारा है इसको थोड़ा सा नीचा लेका मतलब इसको वाइकसेस के अंदर मुझे नीचलाना पर चले इसको याउस के निचलाने के लिए मैं इसको क्या करूँगा यहाँ पर 60 करूँगा रण करूँगा तो अभी भी आपके आपके काफी उपर है, मुझे इसको और नी चलाना है तो मैं इसको यहाँ पर करता हूं, 70 कर देता हूं, तो यह देखिए इस तरह से WS scripture आच चुका है, अब मुझे क्या करना यहाँ पर जो मैंने bottom left और होजने यहां पर से प्राइश सब्सक्राइब करा है ईसके बाद में यहां पर पर यहांपर यह आप्ते मैं काम करता हूँ इसे यहाँ इन कोई यहां यहां पर समर्षिया करता हूं जब स्क्राइब निग और इस व क्वाद कराए दता हूँ तो मैं यहाँ पर लगत देता हूँ दिखाए देनी चाहिए तो चलिए इसे इमेज को यहाँ पर दिखाए जाएगा तो मैं इसको यहाँ पर पेस्ट करने पड़ेगा नहीं तो मेरी और उसके बाद में यहां पर और तू करने के बाद में थे यहां पर करता हूं तो अब पर नीजे हैं यहां पर दिखा दे हैं। तो फिलाले से ब्रीव स्केल में कर देते हैं क्योंकि यह थोड़ा अच्छा दिखेगा यहां पर इसके इमेज ही हमारे पास असी है तो मैं इसको यहां पर 255 कर देता हूं और इसके बाद में इसको रेड़ इमेज में लगता है ताकि आपको दूर्णों के अंदर डिखा दे क्यों यहां पर नीचे कैसे दिखा दरा है तो उपर दे के blue scale नीचे आपका सकी है red scale अब आप चाहें तो इसको y axis कंदर नीचे ला सकते हैं यहां पर और y axis कंदर नीचे लाने के लिए आप इसको यहां पर थोड़ा पर श्रींस करें इसको एक्टी करें जैसे रन करेंगे आप देखे, अपके आपके आस उपर की नीचे की तरह भी तड़ा दिखा देगे, तो यदि आप एक text लगे, फिर इस text के उपर दुबारा उसके उपर text रखेंगे, तो आपके आस के लिएगे, वो mirror image की तरह आपको यहाँ पर text नजर आगा, यहाँपर, यदि आपको एक आप क्या करना है पुट टेक्स कोड़ना है और यह सारे पारमेटर आप पास कर सकते हैं अब इसका जो यूज है मतलब इसका जो मेजर यूज है वो कब किया जाता है तो इसका यूज हम ज्याद होता है मसीन लेंडिंग के के से में करता है मसील लेंडिंग के अंदर फेस इटेक्षण आपका बनाया जाता है जिसके धरू कोई पर녑ता सास्थ तो फिर इसके लिए आपको यहाँ पर टेक्स की जरूद पर यूज कर सकते है तो यहाँ पर आप ने क्या गया किःक्स को HALE क्ने कर सक सबसे पहले इमेज की दिखा फिर हमने टेक्स बनाया फिर उसी टेक्स के अंदर दूसरा टेक्स में यहां पर लिखा एंड उसके बाद उसी इमेज को हमने शूर करा है तो आइधिंग आपको ओवराल समझ में आच चुका होगा कि किस्तर से करना है टॉप से यहां पर चलना है नहीं तो नीचे से उपर की तरफ आपकर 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 रहा है तो फिलाल आज की वीडियो के साथ तब तक आप हमारे साथ यहीं बने रहे हैं तेल दैन गुडबाई झाल